Hello friends, welcome to Sarkari job Gyan channel. Guys, मैं हूं सारिका और आज की क्लास के अंदर हम लोग कवर करेंगे 20 मोस्ट क्वेश्चंस जो कि आपके इंडियन polity से रिलेटिव होंगे, जो कि आपके आने वाले आरआरबी एनटीपीसी और ग्रुप डी एग्जाम के लिए हेल्पफुल तो रहेंगे ही, साथ में यदि आप कोई वन डे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी आप इस सेशन को देख सकते हैं। तो गाइस स्टार्ट करते हैं हम लोग सेशन। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, the architect of Indian constitution borrowed the concept of directive principle from. तो आपको बताना है कि जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनकी अवधारणा भारतीय संविधान में कहाँ से उधार ली गई है। तो ये कहाँ से ली गई है आपको बताना है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है constitution of USA, option number second है constitution of UK, option number C दिया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आयरलैंड और ऑप्शन नंबर डी दिया है गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट 1935। तो यहाँ पे जो आपको पता होगा जो directive principle of state policy है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट फोर के अंदर है, जो कि आर्टिकल 36 से लेके 51 तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में directive principle of state policy राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया गया है। तो जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं वो हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिए हैं। तो ये ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ आपसे पूछा गया है the term equal pay for equal work is a. तो आपको बताना है समान कार्य के लिए जो समान वेतन का प्रावधान है वो निम्नलिखित में से किनसे संबंधित है। तो आपको बताना है क्या जो equal pay for equal work है वो एक directive principle of state policy से संबंधित है, या फिर प्रोविजंस ऑफ लेबर लॉ से संबंधित है, या फिर फंडामेंटल राइट्स से संबंधित है, या फिर matter of state to pass bill से संबंधित है। ठीक है, तो देखिए जो इक्वल फॉर और इक्वल वर्क है ये हमारे आर्टिकल 38 में, आर्टिकल आपको अभी अभी डिस्कस किया, आर्टिकल 36 से 51 तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में directive principle of state policy है। तो इन्हीं directive principle of state policy के आर्टिकल 38 के अंदर बताया गया है कि state should also minimise the inequality for income and opportunity and facility, यानी राज्य क्या करे अपनी सुविधाओं के अनुसार अवसरों की असमानताएं जो भी हों उनको पूरा करे, और राज्य का ये कर्तव्य होगा कि बस सभी नागरिक चाहे वो महिला हो या पुरुष हो वो समान कार्य के लिए उनको समान वेतन का प्रावधान करे, ये हर राज्य का कर्तव्य होगा। तो देखिए जो equal pay for equal work है वो इसी से संबंधित है और ये है हमारे directive principle of state policy के अंदर। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, यहाँ आपसे पूछा गया है under the directive principle of state policy about age of children they are expect to be provide free and compulsory education. तो आपको बताना है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत बच्चों की किस उम्र तक उन्हें मुक्त और अनिर्भर शिक्षा प्रदान करने की उम्मीद है, की जाने की उम्मीद है। तो ये है, देखिए पहले हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 45 में हुआ करता था, उसमें ये प्रावधान रखा गया था free and compulsory education to children age to six to fourteen year. तो इसमें जो एज है वो 14 ईयर तक के एज को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन का प्रावधान था आर्टिकल 45 में। फिर क्या हुआ, छियालीसवां संविधान संशोधन यानी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया 2002 के अंदर, जिसके जरिए ये जो हमारा 45 आर्टिकल के अंदर 6 से 14 साल तक के बच्चों को निःशुल्क और नियमित शिक्षा का प्रावधान था, ये आर्टिकल नंबर 21 के ए में ऐड कर दिया गया। 21 ए में इसको शामिल किया गया और जो यहाँ पे 45 था उसमें जो एज रखी गई वो बिलो सिक्स ईयर रखी गई, ठीक है। ये एज हो गई सिक्स ईयर, यानी जो सिक्स छः साल से कम बच्चे हों उनको निःशुल्क और नियमित शिक्षा का प्रावधान किया गया। ये है आर्टिकल 45 में। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोग आते हैं। यहाँ आपसे पूछा गया है भारतीय संविधान में राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं को शामिल करने का मुख्य उद्देश्य क्या था। तो आपको बताना है the main purpose of including the directive principle of state policy in the Indian constitution is to be. तो देखिए राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं वो हमारे part four of Indian constitution के अंदर है, जो कि आर्टिकल 36 से 51 तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है। देखिए किसी भी राज्य के नीति निर्देशक तत्व का मेन मकसद ये होता है कि उस राज्य को क्या करना, कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। तो यदि आपको पता होगा फंडामेंटल राइट्स और जो हमारे directive principle of state policy हैं उनमें यही डिफरेंस है कि जो हमारे मौलिक अधिकार हैं उनमें यदि हमसे कोई वंचित कर दे इसको तो हम लोग डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में जा सकते हैं। But directive principle of state policy के अंदर ये है कि यदि हमसे इनसे हमें वंचित किया जाए तो डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकते। इसलिए राज्यों का ये कर्तव्य होता है कि राज्य की नीति निर्देशक तत्व यदि राज्य चाहता है कि आपको कोई अधिकार देना तो राज्य दे सकता है, नहीं चाहता है तो राज्य का ही है ड्यूटी होगी, ठीक है। तो ये थे directive principle of state policy में मेन अंतर। अब देखिए अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर आपसे पूछा गया है political equality is found in, तो आपको बताना है राजनीतिक समानता पाई जाती है, तो ये पाई जाती है यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज में, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे पूछा गया है the equality before law in India is derive from the, तो आपको बताना है भारत से पहले समानता के जो वर्ड है वो कहाँ पे है। तो ये वर्ड कहाँ पे है, तो आपको बताना है ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया है कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर है, ऑप्शन नंबर बी दिया है क्या केस लॉ के अंदर है, या ऑप्शन नंबर सी दिया है पॉलिटिकल कन्वेंशन के अंदर है, या ऑप्शन नंबर डी दिया है गांधीयस फिलोसफी, ठीक है, गांधीवादी दर्शन के अंदर है। तो ये है कॉन्स्टिट्यूशंस के अंदर इक्वलिटी बिफोर लॉ, ये है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है इसके बारे में।
तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे हम लोग आते हैं। यहाँ पूछा गया है the constitution of India worried the scheme of Indian federal from the constitution of. भारतीय संविधान में जो भारतीय संघ की योजना है को संविधान कहाँ के संविधान से ये वर्ड लिया गया है फेडरल। तो देखिए जो फेडरल वर्ड है वो हमने कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है और कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन में एक वर्ड था उसका नाम है यूनिटरी। यूनिटरी पावर जिसको हम बोलते हैं संघ संघात्मक शक्ति। तो संघात्मक शक्ति यूनिटरी पावर होता क्या है? तो यूनिटरी पावर के अंदर जो सेंटर होता है यानी जो केंद्र होता है उसे राज्य से क्या होता है, सदैव मजबूत होता है। तो जो सेंटर होता है वो स्टेट से क्या होता है, हमेशा मजबूत होता है यूनिटरी पावर में। इसलिए जो हमने यूनिटरी पावर है वो कनाडा के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है, इसलिए हम लोग बोलते हैं कि India is a union of state है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन था। अब देखिए अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। क्वेश्चन नंबर एट में पूछा गया है which one of the following describe the India as a secular state. तो आपको बताना है इनमें से किसमें से बताया गया है कि भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में वर्णन किया गया है। ठीक है, तो क्या फंडामेंटल राइट्स में इसके बारे में बताया गया है? ऑप्शन नंबर ए है। ऑप्शन नंबर बी आपको दिया है directive principle of state policy के अंदर बताया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी दिया है fifty schedule of Indian constitution में है। ऑप्शन नंबर डी दिया है प्रेम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। तो देखिए जो फंड सेकुलर स्टेट है ये हमारे प्रेम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इसकी व्याख्या की गई है। तो देखिए सेकुलर वर्ड और जो सोशलिस्ट है और इंटीग्रिटी, ये तीन शब्द थे जो हमने बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के जरिए जोड़े। तो ये तीन वर्ड हमारे प्रेम्बल में पहले नहीं हुआ करते थे, फिर इनको 42वें संविधान संशोधन के जरिए इनको ऐड किया गया। और देखिए जो यहाँ पे वर्ड लिखा हुआ है सेकुलर, उसका मीन्स क्या होता है? सेकुलर होता है कि हमारे देश में जो किसी भी धर्म को मानने के लिए कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा, ये मेन मकसद होता है सेकुलर वर्ड का। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे हमारा डी करेक्ट ऑप्शन था। अब देखिए हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पे। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे पूछा गया है in the parliamentary from the government real power of state are best in the. तो आपको बताना है कि जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है भारत में, संसदीय रूप है सरकार की, उसमें राज्य की जो वास्तविक शक्ति होती है वो किसमें निहित होती है? तो ये शक्ति निहित होती है counselling of minister headed by the president, prime minister, sorry ये होती है प्राइम मिनिस्टर्स के अंदर। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। और ये आर्टिकल नंबर आपने पढ़ा होगा आर्टिकल 74 के अंदर ये प्रावधान रखा गया है कि जो राष्ट्रपति होगा कि सलाह देने के लिए संसद में एक मंत्री परिषद होगा, कैबिनेट मिनिस्टर होगा, और जो हेड ऑफ कैबिनेट मिनिस्टर होता है वो हमारे क्या होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो काउंसिलिंग ऑफ मिनिस्टर का जो हेडेड होता है वो कौन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर होते हैं।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन। यहाँ आपसे पूछा गया है the sources of India sovereignty lives in the, तो आपको बताना है भारत में जो संप्रभुता का स्रोत है वो निम्नलिखित में से कौन सा है। देखिए ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया है प्रेसिडेंट, ऑप्शन नंबर बी दिया है prime minister, option number C दिया है directive principle of state policy, option number आपको डी दिया है प्रेम्बल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो भारत संविधान की जो प्रस्तावना है उसी में ये वर्ड है सोवर्जिनिटी। सोवर्जिनिटी वर्ड है, इसका मीनिंग होता है कि जो हमारा भारत है वो पूरी तरीके से क्या होना चाहिए, भारत में इंडिपेंडेंस होना चाहिए। मतलब जो भारत है वो एक इंडिपेंडेंस कंट्री होना चाहिए, यहाँ कोई भी बाहरी लोगों का यहाँ प्रधान नहीं होना चाहिए। मतलब जो प्रधान होगा, मतलब मैन होगा जो हमारे कंट्री का, वो भारत का ही नागरिक होना चाहिए, ये इसका मानना है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो हमारा करेक्ट होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। संविधान की प्रस्तावना में संप्रभुत्ता वर्ड है और हम भारत के लोग प्रभुत्व संपन्न हैं और हमारे देश का जो प्रधान होगा वो भारत का नागरिक ही होगा, ये इस वर्ड का मीन्स है। और यहाँ पे ये भी कहा गया है कि जो भारत है वो इंडिपेंडेंस कंट्री होगा, यहाँ पे कोई एक्सटर्नल इंटरफेयर नहीं होगा, यानी कोई बाहरी लोगों का शासन नहीं चलेगा यहाँ पे। ठीक है, अब देखिए, अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन पे। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपसे पूछा गया है the preamble of Indian constitution was from the first time amendment by the. तो आपको बताना है जो हमारे संविधान है उसकी जो प्रस्तावना है उसको पहली बार कब संशोधन किया गया। तो सबसे पहली बार हमारी प्रस्तावना में संशोधन किया गया वो 42 में कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1976 1976 में किया गया, जिसमें हमारे प्रेम्बल में तीन वर्ड जोड़े गए, वो कौन कौन से, सोशल, सेकुलर, इंटीग्रिटी। ये तीन वर्ड हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में पहले नहीं थे, प्रेम्बल के अंदर पहले ये वर्ड नहीं थे, फिर इनको 1976 के संविधान संशोधन किया गया, इससे ये तीन वर्ड और ऐड किए गए प्रेम्बल के अंदर। ठीक है, और प्रेम्बल के अंदर और जो वर्ड हैं वो भी हम लोग देख लेते हैं। एक है सोवर्जिनिटी जो अभी हमने पढ़ा था, और एक है सोशलिस्ट वर्ड जिसका अर्थ होता है समाजवादी, एक है सेकुलर और डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, जस्टिस, लिबर्टी और इक्वलिटी और फर्टिनिटी, और एक होता है इंटीग्रिटी। ये सारे के सारे वर्ड हैं जो हमारे प्रेम्बल में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस के हैं, प्रस्तावना में इन वर्ड का उल्लेख किया गया है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है how a person can become citizen of India if he born abroad. तो आपको बताना है कि अगर कोई व्यक्ति विदेश में पैदा हुआ है तो उसे भारत की नागरिकता कैसे बन जाना चाहिए, यानी उसे भारत की जो नागरिकता है वो कैसे मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर दिया है father is a citizen of India, पिता भारत का नागरिक होगा यदि, Father mother is a citizen of India, माता भारत की नागरिक होंगी। और father is a citizen of India at the time of person birth, यानी जब व्यक्ति का जन्म हुआ हो उस टाइम व्यक्ति के पिता कहाँ से हो, भारत के नागरिक हों, या फिर पिता या माता व्यक्ति के जन्म के समय भारत के नागरिक होना चाहिए। तो देखिए, उस प्रत्येक व्यक्ति को भारत की नागरिकता नागरिक माना जाता है जो इन कंडीशंस को फॉलो करता है। तो अब हम लोग कंडीशंस पढ़ते हैं कि वह भारत राज्य क्षेत्र में जन्म लिया हो, या जिसके माता या पिता में से कोई एक भारत का नागरिक हो, या वह कम से कम पाँच वर्ष तक भारत में क्या करे, निवास रहा हो उसका, या फिर वो छब्बीस जनवरी छब्बीस जनवरी 1950 को भारत क्षेत्र में अधिवासी हो, या फिर वह सामान्य रूप से भारत में क्या कर रहा हो, निवास कर रहा हो। तो ये सारी की सारी कंडीशन थी भारत के नागरिक होने के लिए। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा फादर एंड मदर, फादर और मदर, या तो फादर या फिर मदर क्या होना चाहिए, जन्म से समय भारत का नागरिक होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट ऑप्शन है। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी पे, थर्टीन पर। यहाँ पूछा गया आपसे which article of Indian constitution deal with a person and acquiring citizens of foreign state not to be citizen. तो आपको बताना है भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद किसी विदेशी राज्य की नागरिकता प्राप्त करने के लिए स्वेच्छा से नागरिकों के साथ व्यवहार बताता है। तो यदि कोई व्यक्ति किसी बाहरी देश या विदेश की नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो फिर उसकी भारत की नागरिकता क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। देखिए, ये प्रावधान किया गया है आर्टिकल नंबर नाइन में। आर्टिकल नंबर जो हमारा नाइन है उसमें लिखा हुआ है कि टर्मिनेशंस ऑफ सिटीजन यानी नागरिकता को निलंबन, नागरिकता का निलंबन कैसे होता है। तो इसमें कहा गया है कि आर्टिकल नंबर नाइन में कहा गया है कि यदि कोई भारतीय नागरिकता द्वारा, यदि भारत का वो नागरिक है, यदि वो किसी विदेश की नागरिकता प्राप्त कर लेता है, विदेशी नागरिकता को ग्रहण कर लेता है, तो उसकी जो भारतीय नागरिकता होगी वो उससे क्या कर दी जाएगी, समाप्त कर दी जाएगी। तो यदि कोई व्यक्ति विदेश की नागरिकता ग्रहण करता है भारतीय नागरिक, तो उसकी भारतीय नागरिकता को क्या कर दिया जाएगा, समाप्त कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर नाइन है, सॉरी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है who is called the citizens of India. तो आपको बताना है भारत का प्रथम नागरिक किसे कहा जाता है। तो भारत का पहला नागरिक किसे कहा जाता है, तो वो होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। राष्ट्रपति भारत का पहला नागरिक माना जाता है, ठीक है। और जो कि राष्ट्रपति के बारे में बताया गया है वो बताया गया है आर्टिकल 52 से लेके 62 तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशंस में राष्ट्रपति के पद के बारे में बताया गया है। और जो प्रेसिडेंट होते हैं वो हमारी head of executive of union यानी जो कार्यपालिका होते हैं उसके प्रधान भी माना जाता है भारत के राष्ट्रपति को। ठीक है, यानी जो कार्यपालिका की पूरी की पूरी शक्ति होती है वो प्रेसिडेंट के पास ही होती है। अब देखिए next question, in India concept of single citizen is adopted from the. तो भारतीय नागरिकता में जो एकल नागरिकता की अवधारणा है वो हमने कहाँ से ली है? तो जो सिंगल सिटीजनशिप है वो हमने आयरलैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से ली है। तो आपको पता होगा जो आर्टिकल नंबर सिटीजनशिप के आर्टिकल नंबर फाइव हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें बताया गया है definitions of citizen. Two type की सिटीजन होती है, डेफिनेशन होती है, जिसमें एक होता है सिंगल सिटीजन और एक होता है डुअल सिटीजन। जो सिंगल सिटीजन है उस इसकी एकल नागरिकता है जो हमारे देश में है उसको हमने कहाँ से लिया है? इंग्लैंड के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया है। और जो डुअल कॉन्स्टिट्यूशन यानी डुअल सिटीजनशिप है, दोहरी नागरिकता है, उसका जो प्रावधान है वो यूएसए में है, स्विट्जरलैंड में है, ये देश हैं जहाँ पर दोहरी नागरिकता होती है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पर हम लोग आते हैं। यहाँ से पूछा गया है who said the good citizen make the good state and the bad citizen make the bad state. कहने का मतलब है कि एक अच्छा नागरिक एक अच्छा राज्य बनाता है और एक बुरा नागरिक एक बुरा राज्य बनाता है। ये किसके द्वारा कहा गया था? बर्ड। तो आपको बताना है। तो देखिए जो अरस्तु है उन्हीं ने ये वर्ड कहा था कि एक यदि अच्छा नागरिक होगा तो वो राज्य का निर्माण क्या करेगा, अच्छे तरीके से करेगा, और यदि वो बुरा नागरिक होगा तो वो बुरे तरीके से राज्य का निर्माण करेगा। ये कहा गया था अरस्तु के द्वारा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है no person shall be citizen of India if he has. तो आपको बताना है कोई भी व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं होगा यदि उसके पास क्या नहीं होगा निम्न में से। ठीक है, पाँच से अधिक एक विदेशी देश में रहे हो, मतलब पाँच वर्ष से यदि वो अधिक आयु तक विदेशी राज्य में रहा हो, और ऑप्शन नंबर दिया है विदेशी अदालत द्वारा दोषी ठहराया गया हो, या वे स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता हासिल कर चुका हो, या फिर ये दूसरे देश के साथ रोजगार स्वीकार किया हो। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा है जो आर्टिकल नंबर नाइन है उसमें कहा गया है पर्सन ये वो पर्सन यदि वो स्वेच्छा से अपनी अनुमति से ही वो दूसरे देश की नागरिकता को ग्रहण कर लेता है तो उसकी भारत की नागरिकता क्या कर दी जाएगी, समाप्त कर दी जाएगी। ठीक है, तो वो फिर भारत का नागरिक नहीं होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18 पूछा गया है dual citizen is a features of. दोहरी नागरिकता की एक विशेषता है। दोहरी नागरिकता किसकी विशेषता है आपको बताना है। तो दोहरी नागरिकता है फेडरल सिस्टम, जो हमारी दोहरी नागरिकता है वो फेडरल संघीय सरकार की विशेषता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, provisions of citizens in India become the applicable in the, तो आपको बताना है भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान लागू हुआ था, वो कब से हुआ था? तो नागरिकता का प्रावधान लागू हुआ था 1950 से। तो 1950 में भी नागरिकता अधिनियम ऐड बना था, जिसके जरिए तीन पाँच टाइप के वहाँ पे वो दिए गए थे कि बर्थ के आधार पर नागरिकता मिलना। 1955 में एक एक्ट बना था सिटीजनशिप एक्ट 1955, जिसके जरिए नागरिकता को प्रदान करने के पांच तरीके थे। देखिए इसके जरिए नागरिकता को प्राप्त करने के पांच तरीके थे, वो कौन-कौन से थे? सिटीजनशिप ऑफ बर्थ एंड अनु वो जो उनकी वंशानुगत सिटीजनशिप है, रजिस्ट्रेशन के, नेशनलाइजेशन, ये सब इसमें बारे में बताया गया था। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Rajya Sabha being the parliament houses, तो आपको बताना है राज्यसभा एक स्थायी सदन है, तो इसके बारे में बताना है आपको। यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया है one half of its member retired every three year, one third of members retired every two years, one fifth of members retired every year and one six of members retired. तो राज्यसभा के एक तिहाई मेंबर्स होते हैं जो हर साल रिटायर्ड होते हैं, तो वन बाई थ्री मेंबर्स होते हैं जिनको दो साल में रिटायर्ड किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। अब देखिए ये क्वेश्चन ऑफ डे हैं, इनके आंसर आपको देना है। What is the duration of membership of state legislative counselling, तो आपको बताना है जो राज्य विधान परिषद है उसकी सदस्यता की अवधि क्या है। तो आपको ये सारे ऑप्शन दिए हैं, four year, six year, eight year, ten year. तो इनमें से करेक्ट ऑप्शन होगा वो आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, युद्ध और बाहरी आक्रमण से उत्पन्न आपातकाल की घोषणा में संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। तो कितने दिन का अनुमोदन होना चाहिए? ऑप्शन नंबर फर्स्ट दिया है twenty five day, option number B दिया है one month, option number D दिया है forty five day, option number D दिया है यहाँ पे थ्री मंथ। तो इनमें से जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Thank you guys and thanks for watching this video.